Hello everyone and welcome back. Excel के lecture no.7 में आज का मारा टॉपिक है How to enter series of data like days, months and progressive numbers. मेरा नाम है माज़शाहप और आइ क्विकली स्टार्ट करते हैं देखते हैं Excel में हम कैसे ये data इंटर कर सकते हैं. So पहला टॉपिक है series of data like days and so on. So मैं आता हूँ यहां पे Excel पे और यहां पे मैं अपने किसी भी कॉलम में like vertical or like horizontal series of data जो है वो लिखना चाहता हूँ. Series of data क्या होता है? Like आप days में लिखते हैं Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ये एक series है. तो मैं आप यहां पे आकर लिख लेता हूँ let's suppose Monday और इंटर कर देता हूँ. अब Excel को पता है कि आपके पास Monday के बाद आ रहा है Tuesday, then we have Wednesday, Thursday and so on. तो बज़ाए कि आप उसको लिखें, Excel कहता है कि मैं आपकी इस case में help कर सकता हूँ. कैसे आप series बना सकते हैं? Series कैसे बनेगी? यह जो cell है, थोड़ा पर जूम करता हूँ इसको, यह जो cell है, इसके अगर आप bottom right corner पे आपके चेक करें, bottom right corner पे आपको एक छोटा सा dot सा नज़र आ रहा है, green color का, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आपके लिए फर्दर, screen को, यह जो आपको एक dot सा नज़र आ रहा है, green सा, इसकी बात हो रही है, तो इसको हम लोग utilize करेंगे, यह use होता है for series of, यह different purpose के लिए use होता है, इसके पास cursor अगर आप ले जाएं, तो मेरा जो cursor भी आपको white color का नज़र आ रहा है, यहाँ पे आने के बाद वो black color का हो जाएगा, like this one, black plus, इसका मतलब है कि अब आप series जो है, वो create कर सकते हैं, इसको हम बोलते हैं fill handler, यह जो आप देख में fill handler है, तो मैं यह पे click करता हूँ, और drag करता हूँ downward, तो आप देखें कि मुझे एक tool tip आ गया है, कि यहाँ पे data आने वाला है Tuesday, फिर मैं drag करता हूँ downward, data आ रहा है मारे पास Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and so on, जैसे मैंने cursor को leave कर दिया, आप देख सकते हैं मेरे पास एक series जो है, वो create हो गई है, अगर आप इस series को right side पे बनाना चाहते हैं, तो मैं इसी point पे आता हूँ, आगे जाता हूँ Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and so on, तो आप देख सकते हैं, कि जो series है, वो horizontal भी create हो रही है, इसके लवा, अगर मैं यहाँ पे आख के लिख लेता हूँ for example, Monday, और अगर मैं इस series को back side पे ले जाना चाहता हूँ, यहाँ से जाके हम लोग left side पे जाते हैं, तो आप देखेंगे, कि यहाँ पे Sunday आ गया, Saturday आ गया, Friday and Thursday, यह reverse जाती है, अगर आप इस तरीके से जाते हैं, back side पे, अगर आप अपवर्ड जाते हैं, तो देखेंगे क्या होता है, वही result आ रहा है, Sunday, Saturday, Friday and so on, तो यह अपवर्ड भी reverse series में जाता है, left side पे भी reverse series में जाता है, जबकि आप down side पे, और अगर आप right side पे जाते हैं, तो यह front पे जाएगा, तो यह एक series हम ने create कर दी, हम एक और series create करते हैं, इस बार जो मैं series create करहूं, वह है month की January, इसके बाद मुझे पता है कि वह February है, मार्च, April and so on, तो आप देख सकते हैं, यह series create होना शुरू हो चुकी है, and likewise, आप अगर horizontal voice जाना चाते हैं, तो आप right पे भी इसको drag कर सकते हैं, उसी तरह अगर आप reverse पे जाएंगे, तो फिर left side पे करेंगे, तो वो reverse पे ले आएगा, like December and so on, तो इस तरह के से आप लोग series जो है, वो create कर सकते हैं, इसके बाद, अगर मैं आप से ये कहूं, कि हम लोग create कर लेते हैं, let's suppose, numbers को, तो मैं आप लिखता हूँ one, अब मुझे इसकी series create करनी है, number की, numeric series, तो आप देखें, अगर मैं इसको drag करता हूँ, तो ये क्या repeat कर रहा है, देखें, one, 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 ये सारा one repeat करने लगा है, आपको जो भी number होगा, like hundred है, और आप इसको click and drag करते हैं, तो आप देख सकते हैं, ये सारा same number repeat कर रहा है, now that is actually not a series, अगर आप series बनाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आपने control की press करनी है, control, और इसके पास आजाना है, fill handler के पास, और click and drag करना शुरू कर देना है, तो आप देख सकते हैं, कि आपके series जो है, वो create हो चुकी है, इसी तरह अगर मैं right side पे जाऊँगा, click and drag, control मैंने press किया वाए, तो आप देख सकते हैं, हमारे जो numbers हैं, वो create होना शुरूर हो चुके हैं, इसी तरह, अगर मैं यहाँ पे, एक number लिख लेता हूँ, one, और उसके बाद मैं चाहता हूँ कि three आए, आपको यह जो आइकन है, वो मिल रहा है, इस बार अगर मैंने series drag कर दी, तो आपको five मिलेगा, seven मिलेगा, nine मिलेगा, and so on, तो आप देख सकते हैं, कि आपकी odd series जो है, वो create हो चुकी है, even series create करना चाहते हैं, two, four, drag कर लेते हैं हम लोग, तो आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर even series जो है, वो create होना शुरू हो चुकी है, तो इस तरह कि आप बहुत से series जो है, वो excel में बना सकते हैं, January, February, and जो days की names हैं उसके, आप यह भी कर सकते हैं, कि अगर आपने यहाँ पर लिख दिया, Monday का small form में, M-O-N, और आपने इसको drag कर दिया, तो आप देख सकते हैं, कि यह short form में आप लिए series जो excel क्रियेट कर रहा है, इसी तरह अगर आप लोग आते हैं, यहाँ पर लिखते हैं January का Jan, और हम इसको drag कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं, कि यह आपके लिए short form में series जो है, वो create कर रहा है, इस तरह के से आपकी जो series हैं, वो create होती है excel में, और यह बहुत जरूरी हो जाता है, कि आप लोग excel में sometimes series बनाना चाहते हैं, तो मैं आपको एक छोटा सा और काम भी बता देता हूँ, and let's suppose आपके पास कुछ supplier के names हैं, for example, अली, पान, आहमद, फिलाल, सिया, उमर and so on, अब यह जो names हैं, यह हम एक series में बनाना चाहते हैं, मैं चाहता हूँ कि जैसी मैं अली लिखूँ और ड्रैक करूँ तो, यह सारे names जो हैं मेरे पास आजाएं, अब यह कैसे होगा Excel में, खुद की create कीवी series, आपको जाना है file पर, more options, ओके यह environment आगया आपके पास, आप आजाएं, advance option पर, और इसको मैं ड्रैक करता हूँ downward, जब तक मुझे यह option नहीं मिलता, edit custom list, जो मैं आपको भी list नें बता रहा था, series, वो यहाँ पर बनी है, तो मैं इसको click करता हूँ, तो आप देख सकते हैं, यह सारी series यहाँ पर आ रही है, इसके लावा मैंने अपने कुछ series बनाई हैं, जैसे names किये हैं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर वो series आ रही हैं, तो मैं अगर अपना name drag करूँगा, तो यहाँ पर series बनना शुरूर हो जाएंगे, तो मैं एक series आपके सामने भी बना लेता हूँ, तो मैं आपके लिखता हूँ, for example, अली, इंटर, फान, एमद, बिललाल, जिया, उमर, यह कुछ series मैंने यहाँ पर जो अभी आप नाम देख रहेते हैं, यह मैंने बना दी, तो इसको मैं कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वो names add हो गए हैं, इसको ok करते हैं, ok कर लेते हैं, इसको हम हटा देते हैं, और सिर्फ अली लिखते हैं, और देखते हैं कि हमारा fill handler जो हमारी help करेगा, and yes आप देख सकते हैं कि वो सारे names जो हैं वो, या जो भी हमने लिखे थे, वो सब repeat हो चुके हैं, अब मैं जहां पर भी अली लिखता हूँ, और इसको click and drag करता हूँ, आप देख सकते हैं कि वो सारी series एकी दफ़ा मैंने लिखी, और मैं इसको बार बार utilize कर सकता हूँ Excel में, बहुत important option है, काफी जरूरत पड़ेगी, अगर आप pharmaceutical company में हैं, या किसी NGO में हैं और आपको बार बार एक डेटा लिखना पड़ता है, तो hopefully आपको ये help कर देगा, अगर आपको help कर रहा है तो मुझे इसके बारे में बता दीजिए, comments form में, और अगर कोई और आपके problems हों तो वो भी बताइए, मैं आपके साथ share कर लूँगा, उसका solution आपके साथ video format में, मिलते हैं तब next lecture में तब तक के लिए thank you, Allah Hafiz.